किसी भी फेस्टिवल्स पे कितना सारा काम होता है, लेकिन क्या मिठाई के बिना काम चल सकता है? मीठी चीज़ के बिना कोई भी फेस्टिवल अधूरा है। इन फेस्टिवल्स पे हम बनाएंगे कुछ आसान मिठाई। अगर आपके पास सिर्फ आधा घंटा बचा है, बहुत सारे काम हैं, बहुत सारे मेहमान आने वाले हैं ना, तो झटपट ये नारियल की बर्फ़ी जो कि मैंने दो रंगों में बनाई है, बना के तैयार कर लीजिए। मुझे मिठाइयों में ना सिर्फ नारियल की बर्फ़ी ही पसंद है, इसीलिए हर त्यौहार पे मैं अपने घर में ये ज़रूर बनाती हूँ। इसके लिए ना आपको एक कप दूध लेना है और एक कप दूध में ही डालना है एक कप चीनी। लेकिन चीनी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि नारियल की बर्फ़ी बहुत ज़्यादा मीठी तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। आप चीनी घुलने तक आपको इसे कुक करना है। इसे रिच इन फ्लेवर बनाने के लिए मैं यहाँ पे मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप खोए वाला भी टेस्ट चाहते हैं ना तो मिल्क पाउडर इस्तेमाल करें। जितना मिल्क पाउडर उतना ही दूध। वैसे दूध आप थोड़ा-थोड़ा करके डालें, आधा कप से थोड़ा कम ही लगेगा। और इसका फ़ायदा ये होगा कि इसमें लम्स नहीं बनेंगे। तो आप देख रहे हैं ना, आधा कप दूध लिया था और थोड़ा-थोड़ा करके ही मिल्क डाला है इसके अंदर। ये देखिए इसका पतला घोल तैयार हो गया। बहुत पतला मत कीजिएगा। अब इसको साइड में रख देंगे। दूध में चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। यहाँ पे डेढ़ कप मैं नारियल का बुरादा ले रही हूँ, जिसे डेसिकेटेड कोकोनट भी बोलते हैं। अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट नहीं है तो जो सूखा नारियल होता है उसके पीछे का जो पोर्शन ब्राउन ब्राउन सा होता है ना, वो निकाल के मिक्सी में पीस दीजिए। अच्छे फ्लेवर के लिए मैं यहाँ केवड़ा एसेंस डाल रही हूँ। आप गुलाब जल या इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे नॉन स्टॉप आपको ना मिक्स करना है, क्योंकि होता क्या है फिर ये नीचे से पकड़ लेगा तो जल जाएगा। और जैसे ही नारियल मिक्स करेंगे, जो हमने मिल्क पाउडर का ये बैटर तैयार किया था इसको डाल देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से नीचे जो जम गया है उसको भी स्पून की हेल्प से इसके अंदर मिक्स कर दीजिए। अब यहाँ पे बस थोड़ी सी सावधानी रखनी है कि लगातार चलाना है, क्योंकि मिल्क पाउडर डालने के बाद ये और जल्दी नीचे ये पकड़ लेता है। मिल्क पाउडर डालने की वजह से ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होना शुरू भी हो जाएगा। आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा, ताकि अगले वीडियो में मैं आपका धन्यवाद कर पाऊँ। निशा पाटिल मुंबई से, रश्मि कौल बड़ोदरा से, रेनू सिंह धनबाद से, कुलदीप बेदी न्यूयॉर्क अमेरिका से, सुनीता जिंदल फ्रॉम जम्मू। पिछले वीडियो में आपने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट दिए, मैं कृतार्थ हुई। इसी तरह Nalini's Kitchen देखते रहे हैं, अपना सपोर्ट एंड इंकरेजमेंट मुझे देते रहें। अब आप देख रहे होंगे कि मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा होना शुरू हो गया है, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस और रखिएगा, अच्छा गाढ़ा करना है क्योंकि इसकी वजह से बर्फ़ी जल्दी जमेगी। अगर आप थोड़ा सा रनी रखेंगे ना तो बर्फ़ी जमने में थोड़ा सा टाइम लेगा। आप इस तरीके से प्लेट में रखिए, थोड़ा टिंट कीजिए। अगर ये एकदम से नीचे गिरता है इट्स मीन कि अभी नहीं पका है, थोड़ा सा इंतज़ार करना है हमें। तो एक दो मिनट और लो टू मीडियम आंच पे हमें इसे पकाना है। लेकिन अब ये रेडी हो गया है। ये देखिए हाथ में ऐसे गोला गोला बनाएंगे ना तो बिल्कुल गोली सी बन जा रही है। अब इसे फटाफट सेट करेंगे। कल मेरी भी ननद और नंदोई घर पे आने वाले हैं, ताज़ा मिठाई मेरे हाथ का बना जब वो खाएंगे तो बड़ा खुश हो जाएंगे। क्या आप भी ऐसा कुछ करते हैं अपने फेवरेट्स के लिए? तो ज़रूर बताइएगा। अच्छा, मैं दो कलर्स पे बनाने वाली हूँ, तो पहले ये सिंपल जैसा बनाया, इसमें कोई कलर एडेड नहीं है। इस तरीके से मैं एक लेयर इसकी पतली सी बिछा दूँगी। अब चूँकि मैं थोड़ा फैंसी बना रही हूँ तो मेरे पास ये इमल्शन है, ठीक है। अगर आपके पास ये इमल्शन हो, इमल्शन की क्या फ़ायदे होते हैं कि इसमें कलर और फ्लेवर दोनों होता है। मैं यहाँ पिस्ता इमल्शन यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी ले सकते हैं, आप ऑरेंज कलर ले सकते हैं, फूड कलर ले सकते हैं, रेड येलो कुछ भी कलर आप लीजिए, फ्यू ड्रॉप ही डालिए, मिक्स कीजिए और जमा दीजिए। मेरा मानना है कि फूड कलर जितना ही कम हो खाने में उतना ही अच्छा, लेकिन आप लोगों को दिखाने के लिए कि मार्केट स्टाइल हलवाई से भी अच्छा, बिल्कुल शुद्ध साफ तरीके से बना ये नारियल की बर्फ़ी, जो कि पूरा मुझे सात मिनट लगा बनाने में, बड़ी आसानी से अब आप भी घर पे बना पाएंगे। और मेरा ये वादा है, इसका जायका आप भूले नहीं भूलेंगे। आधे घंटे के बाद ये बर्फ़ी सेट हो जाती है। थोड़ा जल्दी और करना है आपको तो आप इसे फ्रिज में या फ्रीज़र में रख दीजिए। मैंने टिश्यू पेपर के ऊपर रखा है, इससे क्या होता है बड़ी आसानी से फ्लिप हो जाता है। ये देखिए, वैसे तो आप ट्रे में देसी घी भी लगा सकते थे, आप वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास ये बटर पेपर हो तो इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए, बिल्कुल फैंसी आइटम बना रहे हैं हम, तो कॉर्नर्स हटा देंगे ताकि हलवाई की तरह बिल्कुल क्रिस्प बर्फ़ी बनके रेडी हो। अब भैया हलवाई की तरह बना रहे हैं तो चांदी का वरक भी हम लगा देंगे। अगर आपके पास चांदी का वरक नहीं है तो कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को डालिएगा, लेकिन इनिशियल स्टेज पे जब हम बर्फ़ी जमा रहे थे ना, उसी वक्त आपको कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालने और उसको ऊपर से हाथ से थोड़ा थपथपा दीजिएगा ताकि ड्राई फ्रूट्स बर्फ़ी में अच्छे से जम जाए। Look at this, barfi cut के बिल्कुल रेडी है। आप देख रहे हैं ना कितना सुंदर लग रहा है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है। एक एक बर्फ़ी देखिए कितना क्रिस्टल क्लियर कट के आ रहा है। पूरे घर के लोग बोल रहे हैं जल्दी से वीडियो कंप्लीट करो और मुझे खाने को दो। इतना अच्छा टेस्टी बना है, आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, मज़ा आ जाएगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा, क्योंकि अब भाई दूज के कुछ ही घंटे बचे हैं। और वैसे भी वीडियो सेव करके रख लीजिए, किसी भी फेस्टिवल में ना ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है। Stay blessed, enjoy.